हेलो फ्रेंड्स यह एक फॉलॉप वीडियो है इससे पहले जो मैंने डाला था शॉर्ट सेलिंग पेनाल्टी के उपर तो बेसिकली उसमें काफी लोगों को कंफ्यूजन है शॉर्ट सेलिंग मींस वही जो सेल करके 320 से पहले अगर आप बाय नहीं कर पाते हैं एस सपोज उस पे अपर सरकेट लग जाता है तो इस केस में क्या होता है देखिए मैं अब आपको क्लियर कट सेनारियो दिखाता हूं अपने ट्रेड बुक से इनके जिनके से हुआ था यह काम श्रदा जी के जो मेरी क्लाइंट है आयथर इंडस्ट्री की इन्होंने 21 शेर्स जो है वो 774. 40 पे शॉर्ट मारे थे ठीक है अब आप यहां पर बात को समझेए 744.40 पे इन्होंने शॉर्ट मारे थे अब मैं आपको दिखाता हूं स्टेट्मेंट यह देखिए यहां पर आप देख रहे हो तो हुआ क्या कि इन्होंने 774.40 का रेट है ठीक है ना अब आपको इसमें मुद्दा क्या समझना है आपको यह समझना है कि यह कैसे डिड़क्शन करते हैं यह डिड़क्शन करते हैं आपका यह आप जो देख रहे हो 19514 का अमाउंट सबसे नीचे आप देखिए ठीक है यह कैसे निकला यह निकलता है आपका जिस प्राइस पे हमने शॉट मारा आता है 774.40 इससे 20% अबव कर दूँ आप 20 गुड़ा 100 ठीक है प्लस 774.40 क्योंकि 20% अबव ले रहे हैं तो जोड़ेंगे पूरा अब इसको आप 21 से मल्टिप्लाइ करो 19514 ओल्मोस्ट वही फिगर उपर नीचे थोड़ा बहुत पैसा हो सकता है 19514 यह अमाउंट इन्होंने शॉट डिलेवरी मार्जिन ब्लॉग्ड किया अब इसके उपर आप देख रहे हो नेट सेटिल्मेंट फॉर एक्विटी विद सेटिल्मेंट नंबर यह जो 16298 है यह कहां से आया यह फिगर आया आपका 774.4221 जिस रेट पे हमने शॉट सेलिंग करी थी ठीक है 16298.78 वही अल्मोस्ट सेमलर है 16262.40 तो उस दिन तो इन्होंने बेसिकली यह मेरा डेड़क्शन कर लिया था इनका डेड़क्शन कर लिया था 3251 का उसके बाद क्या हुआ आफटर टू टू थ्री डेज जब सेटलमेंट हुआ ठीक है यहां पर इन्होंने क्या किया यह देखिए अब आप देख रहे हो आठ तरीक को ऑक्शन सेटलमेंट का एक दिखाया हुआ इन्होंने auction settlement value for इतना इसमें इन्होंने क्या किया जो auction का settlement हुआ और short delivery margin reversed जो इन्होंने reversed किया अब यहाँ पर क्या आया आपका यह आप देखिए पहले deduct किया फिर उन्होंने बढ़ा के दिया अब आप इसमें देखिए इसमें क्या बना 19514-17328 यह auction से होकर आया 2186 रुपए इन्होंने return कर दिये ठीक है 2186 इन्होंने return कर दिये और वहाँ पर हमारा क्या था वहाँ पर हमारा 32 रुपए इन्होंने काटा था तो मतलब 32-2186 1014 रुपए का मेरा total loss हुआ था उस दिन तो यह है total scenario प्लीज इस वेडियो को बार बार देखिए आप तो आप अच्छे से समझ पाएंगे ठीक है झाल